नमस्कार, मैं हूं मेघा सिंह और आप सभी का स्वागत है SPN9news में। azam khan को लेकर आए दिन कुछ न कुछ खुलासे होते रहते हैं। azam khan ने जब से samajwadi party के खिलाफ बगावत की जंग छेड़ी है तब से वो सुर्खियों में है और अब azam khan के केस को लेकर एक बड़ी खबर सामने आ रही है। दरअसल azam khan ने मौलाना मोहम्मद अली जौहर ट्रस्ट रामपुर की अग्राहित जमीन को छुड़ाने के लिए अब सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया है। azam khan ने सुप्रीम कोर्ट में हाई कोर्ट के आदेश को चुनौती दी है और अब इस मामले में हाई कोर्ट से azam khan को राहत नहीं मिली थी, जिसके बाद azam khan की अर्जी यूपी सरकार ने भी सुप्रीम कोर्ट में दाखिल कर दी है। सुप्रीम कोर्ट में यूपी सरकार ने अर्जी दाखिल कर यह कहा है कि बिना उत्तर प्रदेश सरकार का पक्ष सुने सुप्रीम कोर्ट इस मामले में कोई आदेश जारी ना करे। अब इस मामले में सुप्रीम कोर्ट 18 अप्रैल को सुनवाई करेंगी। दरअसल हाई कोर्ट ने पूर्व कैबिनेट मंत्री मोहम्मद azam khan के खिलाफ फैसला दिया है, जिसमें मौलाना मोहम्मद अली जौहर ट्रस्ट रामपुर द्वारा अग्राहित 12.5 एकड़ जमीन में अतिरिक्त जमीन को राज्य में निहित करने के एडीएम वित्त के आदेश को सही करार दिया गया है। विश्वविद्यालय निर्माण के लिए लगभग 431 एकड़ जमीन अग्राहित की गई थी। केवल 12.5 एकड़ जमीन ही ट्रस्ट के अधिकार में रहेगा। कोर्ट ने अब इस आदेश की वैधता को चुनौती देने वाली ट्रस्ट की याचिका खारिज कर दी है और अब देखना दिलचस्प होगा कि azam khan ने जिस तरह से हाई कोर्ट के बाद अब इस फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी है, अब सुप्रीम कोर्ट इसका क्या फैसला सुनाती है। आज के लिए बस इतना ही। आगे की खबरों के लिए देखते रहिए SPN9news। धन्यवाद।